हेलो बच्चों, तो कैसे हैं आप सब। मैं सत्यम प्रशांत कौशल आ गया हूं क्लास 11 फिजिक्स का ग्रेविटेशन वाले चैप्टर का एक नया लेक्चर लेके, जिसमें मैं आज आपको पढ़ाऊंगा gravitational field intensity due to ring. अगर हमारे पास कोई रिंग है तो उसके वजह से Gravitational Field Intensity हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, ये सारी बातें आज के लेक्चर में सीखनी है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। आइए ध्यान से देखिए। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होगे, हमारे पास एक रिंग है जिसका रेडियस कैपिटल आर है और मास कैपिटल एम है। हमें इस रिंग के आउटसाइड एक कोई पॉइंट गिवन है और वो पॉइंट कहाँ से है, इस रिंग के सेंटर से मान लेते हैं, सेंटर से एक्स डिस्टेंस पे कोई पॉइंट पी है। हमें इस पी पॉइंट के ऊपर Gravitational Field Intensity कैलकुलेट करना है। नोट करिएगा, ये हमारा पॉइंट पी इस रिंग के सेंटर से एक्स डिस्टेंस कहीं आउटसाइड रखा है। क्लियर? अच्छा, अगर हमें इस पी पॉइंट के ऊपर Gravitational Field Intensity कैलकुलेट करना है ड्यू टू this ring, तो क्या करना पड़ेगा, हमें इस रिंग के छोटे-छोटे टुकड़े डीएम मास के काटने पड़ेंगे। देखिए बच्चों, हम क्या करेंगे, इसके टॉप पॉइंट से एक छोटा सा टुकड़ा काट लेंगे डीएम मास का। इसी तरह एक छोटा सा टुकड़ा काट लेंगे नीचे से भी डीएम मास का। दोनों एक दूसरे के जस्ट अपोजिट हैं। और फिर हम क्या करेंगे, हम इस डीएम मास की वजह से, इस डीएम और इस डीएम मास की वजह से इस पॉइंट पी के ऊपर Gravitational Field Intensity कैलकुलेट करेंगे। क्लियर हुई बात कि नहीं? फिर उसका इंटीग्रेशन कर देंगे तो ये पूरा रिंग का मास कवर हो जाएगा, जिसकी वजह से इस पॉइंट पे Gravitational Field Intensity मिल रही होगी। क्लियर? अच्छा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर मैं पूछूं इस डीएम मास से ये पॉइंट पी कितने डिस्टेंस पे है, तो मान लेते हैं ये डिस्टेंस क्या है बच्चों, मान लेते हैं ये डिस्टेंस हमारा स्मॉल are है। इसी तरह ये डीएम मास, ये भी क्या होगा, आर डिस्टेंस पे है, मान लेते हैं, ठीक, इस पॉइंट पी से। अच्छा, अब होगा क्या, जो ऊपर वाला डीएम मास है ये क्या करेगा, Gravitational Field Intensity जनरेट करेगा। एक छोटा सा टुकड़ा काटा है आपने इसका, उसके वजह से छोटी सी Gravitational Field Intensity मिलेगी इस पॉइंट पी के ऊपर। किस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में, जिसको हम बोल सकते हैं डीजी। डीजी क्या है, gravitational field intensity due to this ऊपर वाला डीएम मास। क्लियर? इसी तरह इस पॉइंट डीएम, इस डीएम मास की वजह से इस पॉइंट पे Gravitational Field Intensity किस डायरेक्शन में मिलेगी, इस डायरेक्शन में मिलेगी। क्या मिलेगी, डीजी। अब डायरेक्शन तो पता ही होगा ना बच्चों, कहां से होता है बोलिए, direction of gravitational field intensity point से टुवर्ड द मास. हमारा मास ये है डीएम मास, तो पॉइंट से टुवर्ड द मास ये हो गया। इसी तरह डीएम मास ऊपर था तो पॉइंट से टुवर्ड द मास. क्लियर? कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अच्छा, अगर हम आपसे कहें ये एंगल थीटा है तो ये एंगल भी थीटा होगा, मान लेते हैं।
क्लियर? अच्छा, चलिए इस P पॉइंट को हम जरा आउटसाइड रिप्रेजेंट करते हैं। P पॉइंट को आउटसाइड रिप्रेजेंट करते हैं। तो देखिए ये हमारा मान लीजिए P पॉइंट है। इस P पॉइंट के ऊपर एक Gravitational Field Intensity dg ऐसे लग रही है ऊपर की तरफ, और एक इस तरफ लग रही है dg। क्लियर? ये एंगल थीटा है, ये एंगल भी थीटा है। क्लियर? अब जरा हमें क्या करना पड़ेगा, इस पॉइंट P के ऊपर ये जो वेक्टर दिख रहे हैं dg dg gravitational field intensity, इसके कंपोनेंट लेने पड़ेंगे। तो क्या करना पड़ेगा, देखिए बच्चों, एक हो जाएगा इस वाले को देखिए dg cos theta, एक हो जाएगा बच्चे क्या, एक हो जाएगा dg cos theta. Clear? dg cos theta और एक हो जाएगा dg sin theta ऊपर की तरफ, क्या हो जाएगा dg sin theta. इसी तरह नीचे वाले वेक्टर को देखिए, ये हो जाएगा dg cos theta एक ऊपर की तरफ, क्या हो जाएगा एक dg cos theta, और इसी को देखिए dg sin theta नीचे की तरफ। ठीक है, अब जरा ध्यान से देखिए इस P पॉइंट के ऊपर। अब इस dg और dg को भूल जाओ, इनको तो आपने रिजॉल्व कर लिया। जरा वर्टिकल कंपोनेंट देखिए वेक्टर के, एक ऊपर की तरफ मिल रहा है पॉजिटिव में dg sin theta और एक नेगेटिव में मिल रहा है dg sin theta. दोनों की वैल्यू इक्वल है बट अपोजिट इन डायरेक्शन है, तो इसका मतलब ये कैंसिल हो जाएंगे, एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे, नलीफाई कर देंगे। अच्छा, तो इस P पॉइंट के ऊपर Gravitational Field Intensity किसके वजह से मिल रही है? सिर्फ और सिर्फ वर्टिकल नहीं, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट जो आप देख रहे हो dg cos theta. क्लियर? बोलिए बच्चों, यहां पे Gravitational Field Intensity किसके वजह से मिल रही है? सिर्फ और सिर्फ dg cos theta, जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है Gravitational Field Intensity का, क्योंकि वर्टिकल कंपोनेंट एक दूसरे को कैंसिल आउट कर दे रहे हैं। क्लियर? सिर्फ इन्हीं दोनों को मत देखो, हम क्या करेंगे, ये रिंग बच्चे आपको देखने में तो ऐसे रखी है, एक्चुअली में ये रिंग ऐसे रखी होगी। कैसे? ये रिंग ऐसे रखी होगी, देखिए ये रिंग ऐसे रखी होगी और पॉइंट यहां होगा। समझ रहे हैं कि समझ रहे हैं? ऐसे कई सारे डीएम डीएम मास होंगे, तो देखिए जो डीएम मास आप काटोगे उसके वजह से सिर्फ डीजी कॉस थीटा मिलेगा। देखिए dg cos theta, dg cos theta, ऐसे कई सारे डीएम मास की वजह से सिर्फ और सिर्फ हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट मिलेगा Gravitational Field Intensity का डीजी कॉस थीटा। क्लियर? तो इसका मतलब क्या है, ऐसे हम कई सारे डीएम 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 मास काटते जाएंगे और उनका dg cos theta, dg cos theta इस पॉइंट पी के ऊपर Gravitational Field Intensity ऐड करते जाएंगे। क्लियर? अच्छा, और हम यहां से कह सकते हैं gravitational field intensity at point P क्या हो जाएगी, जरा ध्यान से देखिए। अगर हम इस डीजी कॉस थीटा को इंटीग्रेट कर दें तो भैया इस पूरी रिंग के वजह से क्या मिल जाएगा, इस पॉइंट पी के ऊपर Net gravitational field intensity due to this whole ring. हम यहां से कह सकते हैं क्या, अगर हम डीजी कॉस थीटा की वैल्यू को इंटीग्रेट कर दें, खत्म बात, क्लियर। अच्छा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब जरा ध्यान से देखिए, अगर हम बात करें डीजी, डीजी क्या है, gravitational field intensity due to this DM mass. अच्छा, अगर बात करें डीजी निकालेंगे कैसे भाई, Gravitational Field Intensity कैसे निकालते हैं बोलिए? ये होता है जी मास अपॉन डिस्टेंस का स्क्वायर। मास है डीएम, बोलिए जी डीएम अपॉन डिस्टेंस का स्क्वायर। डिस्टेंस कितना है पॉइंट पी का, देखिए डीएम मास से आर है, उसका स्क्वायर कर दिया। अरे बच्चे याद है Gravitational Field Intensity कैसे निकालते थे? G is equals to G M upon distance का स्क्वायर, यही तो होता था। तो देखिए मास की जगह रखा डीएम मास, इस छोटे से डीएम मास का रख दिया डीएम मास अपॉन डिस्टेंस, इस डीएम मास का डिस्टेंस देखिए आर है। क्लियर बोलिए बच्चे। अच्छा, तो यहां से हम डीजी की वैल्यू निकाल के ले आए हैं, यहां पुट कर देंगे, क्या पुट कर दीजिए तो हो जाएगा क्या, integration of G D M upon R square, इसका इंटीग्रेशन। यहां पे देखिए ध्यान से क्या है, कॉस थीटा। कॉस थीटा की वैल्यू कैसे निकालेंगे बच्चे, जरा इस ट्रायंगल को देखिए, इस ट्रायंगल को देखिए, हाइट कितनी है, परपेंडिकुलर कितना है, आर कैपिटल, बोलिए बेस कह लो या तो इसको क्या है कैपिटल आर, और हाइट है कितनी एक्स, और हाइपोटेन्यूज कितनी है एक्स है, सॉरी are है। तो यहां से कॉस थीटा नहीं निकाल सकते हो। कॉस थीटा कैसे निकालते हैं बोलिए? अरे भाई कॉस थीटा कैसे निकालते हैं जल्दी बताओ। Base upon hypotenuse, base upon hypotenuse. Base क्या है बच्चे, थीटा ये गिर रहा है तो बेस ये हो जाएगी एक्स, और हाइपोटेन्यूज क्या है आर, तो एक्स बाय are क्या हो जाएगा cos theta, x by small r. यहां से कॉस थीटा की वैल्यू मिल गई, यहां पुट कर दीजिए, पुट करिए क्या हो जाएगा x upon small r. Clear बोलिए। अच्छा अब देखिए इंटीग्रेशन हम करेंगे किसका, जी और आर, आर स्क्वायर, ये तो कांस्टेंट है। हमें देखिए डीएम सोच रहे होगे ना डीएम, तो हमें यहां पे डीएम की जो वैल्यू है बोलिए लाना पड़ेगा इन टर्म ऑफ, बोलिए कैसे, देखिए यहां पे डीएम की वैल्यू क्या होगी जरा सोचो, डीएम कहां से निकाल के लाओगे बताओ जल्दी से, डीएम की वैल्यू बताओ कहां से लाओगे। इसको सॉल्व कर लें या तो पहले डीएम की वैल्यू निकाल लेते हैं। चलिए देखिए हमने पढ़ा था, याद करिए बच्चों, mass per unit length, mass per unit length, इस रिंग का मास कितना है बच्चों, एम है, बोलिए हमने पढ़ा था मास पर यूनिट लेंथ क्या होता है, एम बाई एल होता है। इस रिंग का मास है कैपिटल एम और इसकी लेंथ कितनी होगी बच्चे? अब रिंग की लेंथ कैसे निकालोगे? एक तरफ से रिंग को तोड़ दो और सीधा कर दो, तो किसके बराबर होगी लेंथ? सरकमफ्रेंस के बराबर होगी। इसका सरकमफ्रेंस कितना होगा? रेडियस कैपिटल आर है तो टू पाई आर होगा। तो यहाँ पे लेंथ कितनी हो जाएगी बच्चे, जल्दी बताइए, टू पाई कैपिटल आर। बोलिए मास पर यूनिट लेंथ इस रिंग का क्या होगा? M by two pi R. अच्छा, इसी तरह अगर मैं इस छोटे से टुकड़े का डीएम मास का मास पर यूनिट लेंथ निकालूं तो क्या होगा? देखिए ये डीएम मास है, क्लियर। अच्छा, इसकी लेंथ कितनी होगी? छोटी सी लेंथ होगी, हम कह सकते हैं डीएल। मान लीजिए इसकी लेंथ कितनी है डीएल, तो मास पर यूनिट लेंथ क्या हो जाएगा? डीएम बाय डीएल कितना हो जाएगा? डीएम बाय डीएल, क्लियर। और मास पर यूनिट लेंथ इस रिंग का कह लो या इस छोटे से टुकड़े का कह लो, दोनों इक्वली तो होंगे। बोलिए मास पर यूनिट लेंथ तो सेम ही होता है ना, डेंसिटी तो वेरी नहीं कर रही ना, यूनिफॉर्म रिंग है, क्लियर। तो यहां से हम डीएम की वैल्यू निकाल सकते हैं, यहां पुट कर देंगे। यहां से डीएम की वैल्यू निकालिए, क्या हो जाएगी? डीएम इज इक्वल्स टू हो जाएगा, बोलिए M by two pi capital R dot D L. तो ध्यान से देखिए, यहां से हमने डीएम की वैल्यू निकाल लीजिए, यहां पे पुट कर दीजिए, फिर देखिए क्या हो जाएगा, is equals to integration G D M, D M की वैल्यू क्या है, M by two pi capital R dot D L, यहां पे रख दीजिए M dot D L upon two pi capital R, और एक्स भी ऊपर मल्टीप्लाई में है। अच्छा, और यहां देखिए आर स्क्वायर आर मल्टीप्लाई हो गया, कितना हो जाएगा, आर की पावर थ्री हो जाएगा। अच्छा, अब जरा ध्यान से देखिए इंटीग्रेशन किसका होना है। देखिए अगर हम बात करें G capital M X upon two pi capital R और स्मॉल आर, ये सारे के सारे क्या हैं, कांस्टेंट हैं। अरे इस रिंग का मास कांस्टेंट होगा, एक्स की वैल्यू कांस्टेंट होगी, स्मॉल आर की वैल्यू कांस्टेंट होगी, इसका रेडियस कैपिटल आर ये भी कांस्टेंट होगा। जी यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट पहले से ही है, तो बचा क्या, सिर्फ डी एल। हमें यहाँ पे इंटीग्रेशन किसका करना है, डी एल का करना है, बाकी चीजों को इंटीग्रेशन से बाहर निकाल लीजिए। तो क्या हो जाएगा, ध्यान से देखिए, जी एम और एक्स हो जाएगा, अपॉन में क्या हो जाएगा, two pi capital R small R की पावर थ्री, और इंटीग्रेशन किसका होगा, सिर्फ और सिर्फ डी एल का। क्या, integration of D L, clear. अच्छा, फिर यहां देखिए हमसे क्या होगा आगे, G M X upon Two pi capital R small R की पावर थ्री। अब देखिए इंटीग्रेशन ऑफ डीएल, डीएल का इंटीग्रेशन करोगे, डीएल है क्या? इस छोटे से डीएम मास की लेंथ, छोटी सी थिकनेस होगी डीएल, इसका इंटीग्रेशन करना है। इसका मतलब क्या है? इस रिंग की पूरी लेंथ, अरे बोलो भाई, ऐसे छोटी छोटी कई सारी डीएम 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 मास काटते जाओगे, जिसके वजह से इस पूरी रिंग का लेंथ कवर हो जाएगा। इंटीग्रेशन ऑफ डीएल का मतलब क्या है? Length of ring. और भैया इस रिंग की लेंथ कितनी होगी? जो इसका सरकमफ्रेंस होगा two pi R, radius capital R है तो इसका सरकमफ्रेंस कितना होगा? Two pi are. तो यहाँ पे इंटीग्रेशन ऑफ डीएल क्या हो जाएगा? ध्यान से देखिए, into two pi capital R और टू पाई कैपिटल आर यहाँ कट जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। क्या बचेगा? जरा ध्यान से देखिए, यहाँ बचेगा G capital M X upon small R की पावर थ्री। क्या बचेगा? स्मॉल आर की पावर थ्री। अब यहाँ पे जरा ध्यान से देखिए, आर की वैल्यू निकाल के लानी पड़ेगी, कहाँ से निकाल के लाएँगे? देखिए जरा इस ट्रायंगल को देखिए, ओ पी और ये डीएम मास तक, ऐसे वाला ये ट्रायंगल, इसमें हाइपोटेन्यूज कौन है? स्मॉल आर, बेस कौन है? कैपिटल आर, परपेंडिकुलर कौन है? एक्स। तो हमें पता है पाइथागोरस थ्योरम लगाकर हम निकाल सकते हैं। पाइथागोरस थ्योरम क्या कहती है? हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर यानी कि स्मॉल आर का square is equals to base का स्क्वायर यानी कि कैपिटल आर का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर जो है हमारा एक्स। क्लियर? बोलिए, अरे स्मॉल आर की पावर टू किसके बराबर होगी? Capital R square plus X square. Pythagoras theorem लगा दी है। यहां से स्मॉल आर की वैल्यू कैसे निकालेंगे, जरा ध्यान से देखिए। हम कह सकते हैं यहां से क्या स्मॉल आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी? Small R square plus X square, S के आर स्मॉल आर के पर पावर टू थी, चाहे तो यहां पे अंडर रूट लगा दो या तो आप पावर हाफ भी तो लगा सकते हो इसके ऊपर। क्लियर? इसकी पावर कितनी हो गई? हाफ। बोलिए, स्मॉल आर की पावर टू थी, पावर हटा दी टू, यहां पे हाफ लग जाएगा, खत्म बात, पावर। अब स्मॉल आर की वैल्यू यहां पुट कर दीजिए तो क्या हो जाएगा, जरा ध्यान से देखिए, G capital M X upon small R की वैल्यू कितनी है बच्चे, बोलिए, कैपिटल आर का पावर टू, एक्स का पावर टू, और इसके ऊपर पावर कितनी है, वन बाय टू, ठीक है। और यहाँ पे देखिए पावर मल्टीप्लाई कितनी है, थ्री में भी तो है, आर की पावर थ्री पहले से था तो ये आर हो गया, इसकी पावर थ्री तो थ्री से मल्टीप्लाई भी तो करना पड़ेगा। क्लियर हुई बात कि नहीं? पक्का? तो यहाँ पे आप क्या देख सकते हो, ओवरऑल पावर कितनी आ रही है इसके ऊपर बताइए, थ्री बाई टू आ रही है। तो इसको हम सॉल्व करके क्या कह सकते हैं, बोलिए, यहाँ पे सॉल्व करके हम क्या कह सकते हैं, पावर ओवरऑल थ्री बाई टू आ रही है। ये आ गया gravitational field intensity at this point P, कितना आ रहा है जरा ध्यान से देखिए, G M X upon capital R का स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू। ये आ गई gravitational field intensity at this point P. Clear? चलिए कॉपी हो गया, पहले कॉपी करिए फिर बताते हैं। हो गया? चलिए जरा ध्यान से देखिए, अगर हमारा ये रिंग से आउटसाइड कोई पॉइंट P है x distance पे, तो हम Gravitational Field Intensity कैसे निकालेंगे? क्या फॉर्मूला डराइव किया हमने? वो था gravitational field intensity outside the point P कोई है तो कैसे निकालेंगे? G capital M X upon capital R का स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर, और इसके ऊपर पावर कितनी थी? थ्री बाई टू थी। क्लियर? ये आ गई gravitational field intensity at the point P. Clear हो गई बात? अच्छा, अगर मैं पूछता इस पॉइंट P के ऊपर यहां पे कोई मास है, देखिए डेरिवेशन हो गई, Gravitational Field Intensity आ गई है P point पे। मान लीजिए एक नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बन सकता है, अगर मैं इस पॉइंट P के ऊपर कोई मान लेता हूं मास है, क्या स्मॉल m, तो इस मास के ऊपर ग्रेविटेशनल फोर्स कितना लग रहा होगा ये निकालना है। बोलिए इस मास के ऊपर क्या लग रहा होगा, ये ग्रेविटेशनल फोर्स किस तरफ अट्रैक्टिव इन नेचर होगा, एफ फोर्स ऐसे लग रहा होगा। हमें यहां पे पूछूं एफ फोर्स की वैल्यू क्या होगी, डेरिवेशन को थोड़ा और आगे ले जा रहा हूं, इस मास के ऊपर फोर्स कितना लग रहा होगा तो निकाल सकते हो। कैसे निकालोगे बोलिए? यहां पे आप कहोगे Gravitational Field Intensity कैसे निकालते हैं, ये होता है फोर्स पर यूनिट मास। कैसे निकालते हैं? फोर्स पर यूनिट मास, ठीक है। यहां से हम एफ की वैल्यू कैसे निकालेंगे, एफ is equals to क्या हो जाएगा, m into G. Clear, m into G. इस मास के ऊपर कितना फोर्स लग रहा है कैसे निकालेंगे, जरा ध्यान से देखिए। F is equals to mass, जो मास आपने पॉइंट पी पे रखा है उसको मल्टीप्लाई करना है किससे, जी से। जी की वैल्यू आप पता है इस पॉइंट के ऊपर, इस पी पॉइंट के ऊपर Gravitational Field Intensity कितनी है, इतनी लग रही है, इसकी वैल्यू पुट कर दीजिए यहाँ पे, तो हो जाएगा G M X upon capital R square plus X square की पावर थ्री बाई टू। इस टाइप का भी क्वेश्चन या फॉर्मूला आपके साथ खेल सकता है एग्जाम में। क्लियर बच्चों? बोलिए। अरे इसको अरेंज कर लेना, इस स्मॉल एम को इधर भेज देना, एम एम कर लेना, थोड़ा अरेंज कर लेना फॉर्मूले को, ठीक है। इसको भी कॉपी कर लीजिए, रटना नहीं है, कॉन्सेप्ट को सीखना है। क्लियर? अच्छा एक बात और मैं पूछूं आपसे, जरा ध्यान से देखिए, हमने इस पॉइंट P के ऊपर निकाला था Gravitational Field Intensity जो इस रिंग के आउटसाइड था। मान लीजिए हम अगर इस पॉइंट O के अबाउट, इसके सेंटर के अबाउट, O पॉइंट के about gravitational field intensity calculate करते हैं तो क्या होगी, आइए ध्यान से देखिए। Gravitational field intensity at the point O क्या होगी, जीरो होगी। नोट करिएगा। और सिर्फ पॉइंट O के अबाउट नहीं कि सेंटर ही पे, किसी भी पॉइंट के अबाउट, चाहे आपका पॉइंट ये होता, चाहे आपका पॉइंट यहां हो, चाहे यहां हो, इस रिंग के अंदर देखिए, अगर रिंग ऐसे रखी है, उसके अंदर कहीं है, उसके प्लेन में इनसाइड है, बोलिए बोलिए, रिंग के इनसाइड की बात हो रही है, वही प्लेन में, ये नहीं कि आउट ऑफ द प्लेन कहीं ले लो, तो उसके अंदर Gravitational Field Intensity जीरो होगी एट द पॉइंट ओ। ये पॉइंट ओ कहीं भी हो सकता है, यहां भी रख सकते हो, यहां भी रख सकते हो, कोई भी पॉइंट के ऊपर। क्लियर? अब कहोगे जीरो कैसे होगी, आओ चलो फील करा देते हैं। देखो ये रिंग है हमारी, मान लो आपने पॉइंट ये ले लिया, ठीक, इस पॉइंट के ऊपर Gravitational Field Intensity जीरो क्यों है, ठीक है, सिर्फ सेंटर पे ही नहीं, कहीं पे भी ले लो आप, पॉइंट यहां ले लो, वहां ले लो, किसी भी पॉइंट पे ले लो, अंदर की तरफ Gravitational Field Intensity जीरो मिलेगी। क्यों मिलेगी, रीजन देखिए। देखिए अगर मैं इस रिंग के छोटे छोटे टुकड़े कर लूं ऐसे से, ऐसे कई सारे छोटे छोटे टुकड़े कर लूं, और भी होंगे, मैंने चार ले लिए, तो होगा क्या, इस पॉइंट के ऊपर Gravitational Field Intensity का डायरेक्शन क्या होगा, बोलिए बच्चे, टुवर्ड द मास। तो भाई ये मास है, इसकी तरफ छोटे छोटे टुकड़े, उनके वजह से gravitational field toward the mass. अब जरा देखिए, हर तरफ देख लो ऐसे, toward the mass, toward the mass, क्या होती है, टुवर्ड द मास। भाई इस पॉइंट के ऊपर नेट Gravitational Field Intensity जीरो मिलेगी। क्लियर? सिर्फ सेंटर पे ही नहीं, ये पॉइंट कहीं भी रखा होता, यहां रखा होता, यहां रखा होता, ठीक है, इनसाइड जीरो मिलेगी। क्लियर? पक्का? चलिए, ये था पूरा ओवरऑल लेक्चर जिसमें मैंने आपको सिखाया Gravitational Field Intensity कैसे कैलकुलेट करते हैं ड्यू टू आर रिंग. बहुत ही इंपॉर्टेंट बात थी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, till then tata bye bye.